Hello hi and नमस्कार, मैं चंदन पात्रा आपको स्वागत करते हैं कि technical info channel को। हाँ दोस्तों, रोज की तरह मैं लेके आया हूँ आज एक इंटरेस्टिंग वीडियो। आज देखेंगे clap switch. हाँ दोस्तों, clap switch. ये clap switch clap से कोई भी डिवाइस को कंट्रोल कर लेते हैं। चलिए उसको चेक करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मेरा पास ये देखिए, ये Amazon तरफ से मेरे को दिया गया था इसको unboxing करने के लिए। इसके अंदर होगा clap switch. ठीक है दोस्तों, clap switch. चलिए शुरू करते हैं और देखेंगे clap switch कैसे काम करते हैं। ठीक है, इसको unboxing करते हैं, इसको काट लेते हैं। ठीक है दोस्तों, ये पूरी तरह सील है, इसको काट लेते हैं। ये हो गया ओपन। ठीक है दोस्तों, हम जाके इसके अंदर क्या क्या मिल रहा है हम देखेंगे। ये देखिए, और इसके अंदर तो और कुछ नहीं है, इसको साइड में रखते हैं। और शायद मेरे को लग रहा है नाइफ का भी कुछ काम नहीं है, इसको भी साइड में रखते हैं। फाइनली ये हमारा clap switch है। ठीक है दोस्तों, जो ये एक डिवाइस हो, ये एक डिवाइस है जो ताली बजाना से कोई भी, मान लीजिए हम एक लाइट लगाए हैं इसके अंदर, ठीक है, इसको कंट्रोल, लाइट को कंट्रोल करने के लिए ये लगाए हैं। एक बार ताली बजाने से लाइट जलेगा और एक बार ताली बजाने से लाइट बुझ जाएगा। ठीक है दोस्तों, आप बहुत अच्छे से देख लीजिए, Amazon का प्रोडक्ट है, बहुत वायर वायर सब कुछ अच्छा है। ठीक है दोस्तों, और इसका ऊपर फाइव वोल्ट फाइव एम्पियर का एक रिले लगा हुआ है जो कि सिक्स वोल्ट काम करता है। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे लिखा है ये आउटपुट और ये रिले का इनपुट। इसमें इनपुट करेगा टू ट्वेंटी वोल्ट और इसमें आउटपुट करेगा जो भी डिवाइस हम लगाएंगे इसको। और ये डीसी वोल्ट, ये किट को सप्लाई, किट का सप्लाई हुआ है। ठीक है दोस्तों, ये इसमें लिखा है कि डिस्क्रिप्शन में पढ़ रहा था, इसको लिखा है नौ वोल्ट देने के लिए, लेकिन फिर भी ये पाँच वोल्ट में चलेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अभी जाके इसको चेक करके देखते हैं हम। ठीक है दोस्तों, इसको चलिए लपेट लेते हैं।
ये हो गया, इसको भी उसी तरह लपेट लेंगे। ये सेफ्टी के लिए, हम काम करने का टाइम पे हाथ कुछ लग जाएगा, करंट शॉक लगने का चांसेस खतरा है, बहुत चांसेस है, इसीलिए मैं यहाँ पे इसको टेप रोल से लपेट लिया। ये जाएगा बोर्ड में, ठीक है दोस्तों, ये बोर्ड में जाएगा, इसमें टू ट्वेंटी वोल्ट इनपुट करेगा, ठीक है दोस्तों। और ये देखिए दोस्तों, ये हो गया बोर्ड पे, बो, बोर्ड पर चले गए। और ये ये हमारा जो भी मतलब fan हो नहीं तो लाइट हो, जो भी हम प्रोडक्ट लगाएंगे, जो भी मतलब जिसको भी कंट्रोल करना है, जो इलेक्ट्रिकल मतलब मतलब इलेक्ट्रिक जो लाइट वगैरह हो गया, fan, टीवी जो भी है, यहाँ पे हम आउटपुट में उसको लगाएंगे, ठीक है दोस्तों। हम ले लिया ये एक नौ वाट की एलईडी लाइट, ठीक है दोस्तों, हम इसको अभी लगा देंगे। ये हो गया दोस्तों, लगा दिया। अभी इसको भी टेप रोल से हम बंद कर लेंगे, ठीक है दोस्तों, ये हो गया। और फाइनली हमारा बचा है ये किट को डीसी सप्लाई, माइनस ये वाला ब्लैक वाला माइनस और येलो वाला प्लस, ठीक है दोस्तों। बस नौ वाट का तो बैटरी ले ही है, इसीलिए मैं फाइव वोल्ट का चार्जर का इस्तेमाल कर रहा हूँ, ठीक है दोस्तों, जो आपको मल्टीमीटर से चेक करके बता पाऊँगा ये आउटपुट फाइव वोल्ट दे रहा है। पहले डीसी में सेट कर लेंगे मीटर को। अभी देखिए प्लस पर प्लस को लगाता हूँ, माइनस पर माइनस को लगाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए फाइव पॉइंट जीरो सिक्स दिखा रहा है, मतलब फाइव वोल्ट का ये चार्जर है, ठीक है दोस्तों। अभी मल्टीमीटर का हम सेट कर लेंगे और ये हो गया फेस, और इसका प्लस को प्लस जोड़ लेंगे, ठीक है दोस्तों, और माइनस को माइनस से जोड़ लेंगे। ये देखिए दोस्तों, किट का करंट सप्लाई ऑन हो गया। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, किट का करंट सप्लाई ऑन हो गया।
ये देखिए दोस्तों, हम इसमें जाके लगा लिया एलईडी, ये नौ वाट की एलईडी, और ये चले गया हमारा बोर्ड को जो दो सौ बीस वोल्ट सप्लाई आता है एसी, और ये हो गया हमारा डीसी पॉइंट जो फाइव वोल्ट हमने दे दिया। ठीक है, हम बोर्ड को जाके switch मारेंगे। ठीक है दोस्तों, ये हो गया switch. हम अभी इसको चेक करेंगे चलता है कि नहीं। ये देखिए दोस्तों, ये चलने लगा, बंद हो गया। ठीक है दोस्तों, चुटकी से भी चलता है।